नमस्कार दोस्तों, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है और इस वीडियो में भी। तो गाइस, इस वीडियो में आज हम बहुत कुछ नया सीखने जा रहे हैं जो बहुत ही बेसिक है और बहुत ही ज़रूरी है अगर आप लिनक्स सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहते हैं तो। उसमें आज हम देखेंगे कि Linux File Hierarchy Structure क्या होता है, उसके बाद में File System क्या होता है, फिर जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करते हैं लाइक उबंटू अगर हम इंस्टॉल करेंगे इस वीडियो में तो उस वक्त हमें क्या है, हम जो हार्ड डिस्क लगाते हैं उसमें मल्टीपल अगर पार्टीशन बनाने हैं तो वो पार्टीशन क्या होती है, फिर उसके बाद में बहुत सारी इसमें File System इस्तेमाल होता है इस ऑपरेटिंग सिस्टम में। तो इतनी सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, हम ये सब इस वीडियो में सीखेंगे। तो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखें और बहुत धीरे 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 मतलब जैसा चल रहा है वैसा देखें, क्योंकि मैं देखता हूँ कि जब एवरेज व्यू ड्यूरेशन आती है, अगर मैंने आधे घंटे का वीडियो अपलोड किया तो उसको दो मिनट या तीन मिनट, तो दो मिनट या तीन मिनट में आप क्या सीखेंगे? कुछ नहीं सीख सकते। अगर मैं या फिर कोई भी इंसान अगर कोई वीडियो अपलोड करता है तो वो आधा घंटा बात करता है, आधा घंटा बात कर रहा मतलब आधा घंटा कुछ ना कुछ बता रहा है, उसे आप दो मिनट तीन मिनट में नहीं सीख सकते स्क्रॉल कर करके और आगे बढ़ा बढ़ा के। तो पेन पेपर लेके बैठे और नोट डाउन करें आप क्या क्या सीख रहे हैं, ठीक है। आई होप आगे आपकी मर्जी, बट uh, मैं तो वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। सो गाइस, यहाँ पे सबसे पहले हम इतनी सारी चीज़ें देखेंगे, ये क्या है, ये root, win, boot, D E V, सब एक एक करके इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं। फिर बूट, ये पार्टीशन भी हम बनाएंगे, एक ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे, तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलो हम इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको समझना चाहिए कि File System क्या होता है। जैसे कि हम अगर विंडोज़ में भी देखें तो हम या तो फिर फैट फैट यूज़ करते हैं, फैट थर्टी टू, या तो फिर एन टी एफ एस। तो इनका इनका रोल क्या है? जि, हम जिस भी ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बात करें वहाँ पे File System होगा ही होगा, बगैर file system operating system work नहीं करेगा प्रॉपर। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं लिनक्स में, ठीक है। लिनक्स में भी कुछ File System होते हैं तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, और हर एक का एक एक रोल होता है। तो सबसे पहले आप समझिए कि File System है क्या। तो उसके लिए देखिए, अब file system provides a way of organising a drive. बड़ा ही सिंपल है, आप इतना नीचे कभी ना देखें तो भी ज़रूरी नहीं है। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि हम किसी भी चीज़ को एक सिस्टमेटिक तरीके से हमारे घर पे भी रखते हैं, ठीक है। एक कमरे में हर एक चीज़ हम सजा सजा के रखते हैं, ठीक है। या फिर हम एक घर बनाते हैं तो एक स्ट्रक्चर पे बनता है कि भाई पहले आपको नींव रखनी पड़ेगी, फिर उसके बाद पिलर वगैरह बनते हैं और फिर उसके बाद दीवार, फिर जाके टेरेस बनता है। तो वो एक स्ट्रक्चर होता है, एक एक डिज़ाइन होता है। वैसे ही File System का काम होता है कि वो ड्राइव को ऑर्गेनाइज करती है, ठीक है। प्रॉपर तरीके से चीज़ें आनी चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर हम देखें तो ये मैं विंडोज़ की मैंने ओपन की विंडोज़ सेवन ऑपरेटिंग सिस्टम, और इसमें देखिए ये इंटेल फोल्डर और इसके अंदर बहुत सारे फिर फाइल्स वगैरह होंगी। तो वो एक सिस्टमेटिक तरीके से ऑर्गेनाइज रहे, कहाँ कौन सी चीज़ आना है, वो सब कौन करता है, File System करता है। अगर आप इसमें जाएंगे तो इसमें और बहुत सारी चीज़ें देखेंगे।
जैसे कि मैं ये निकाल देता हूँ तो इसमें बहुत सारी चीज़ें हिडन भी रहती है, ठीक है। जैसे कि आप किसी यूज़र में चले गए तो देखिए यहाँ पे आपको वन मिनट, बहुत सारी फाइल्स वगैरह हिडन रहती है, उन्हें हम ऐसे देख नहीं पाते हैं। फिर उसको आप यहाँ से अप्लाई करेंगे तो आपको आएगी। तो देखिए यहाँ पे ये अभी नहीं दिख रहा था, ये अभी नहीं दिख रहा था, बट ये ऑर्गेनाइज है, इन सबका अपना अपना एक काम है, ठीक है। वैसे ही इसमें भी होता है लिनक्स में। तो अगर मैं आपको इतनी चीज़ें ना भी बताऊँ नीचे तो भी आप समझ सकते हैं कि इसका क्या मतलब है, ठीक है। तो उस File System का और दूसरा काम क्या होता है, एक प्रॉपर तरीके से फाइल नाम देना, परमिशन वगैरह लगाना और उसके एट्रीब्यूट्स। फिर से अगर मैं इसी की बात करता हूँ, ये विंडोज़ में ही, तो सपोज मैंने एक, एक कोई भी फाइल ले लेता हूँ, ठीक है। मान लीजिए ये मेरे एक इमेज है, इसकी अगर मैं प्रॉपर्टी में जाता हूँ तो आप इसको एट्रीब्यूट्स कह सकते हैं, आप क्या क्या कर सकते हैं इस फाइल के साथ में। और इसकी प्रॉपर्टी में जाएंगे तो आप यहाँ पे इसकी परमिशन वगैरह देख रहे हैं, ठीक है। ये लाइक एट्रीब्यूट्स इसको ले लीजिए, वो तो छोड़िए जो मैंने बोला एट्रीब्यूट्स, लाइक एट्रीब्यूट्स मतलब आप इसको रीड ओनली कर सकते हैं, इसको हाइड कर सकते हैं, एडवांस में भी जा सकते हैं, ओके। एंड इसके बाद में सिक्योरिटी वगैरह यहाँ पे आप लगा सकते हैं कि किसको क्या परमिशन दे रहा है। तो ये सब कौन डिफाइन करता है, ये डिफाइन करता है file system. Okay, I hope this concept आपको बहुत क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में क्या है, देखिए इसको हम एफ एस भी बोलते हैं या File System भी बोलते हैं, ओके। एंड uh, यही इसमें कैसे डेटा रखेंगे हम, कैसे स्टोर करेंगे, कैसे डेटा एक्सेस करेंगे, ये सारी चीज़ें ये डिफाइन uh, करता है। और विदाउट अ File System बिल्कुल भी आपका जो स्टोरेज डिवाइस है वो वर्क नहीं करेगी, उसमें आप ज़्यादातर क्या है परमिशन वगैरह नहीं लगा पाएंगे। मतलब File System बैकबोन है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसमें। अब इसके बाद में देखिए, a file a file system is the way in which files are named. वही चीज़ें लिखी है कि आप फाइल को नाम किस तरीके का नाम दे रहे हैं, डेटा को रिट्रीव कर रहे हैं या फिर उसको अपडेट कर रहे हैं, और, और किस तरीके से वो ऑर्गेनाइज है, ये सारा काम आपका File System करेगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें हम उबंटू में, तो इस तरीके से जब हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर लेते हैं तो हमें विन, बूट, इतनी सारी File System मिलती है और ये सब सेपरेट है, सबका अलग-अलग काम है, ठीक है। तो ये एक एक करके इसको सीखेंगे, आ, इसको मैं दिखाऊंगा आप लोगों को कि इसका क्या काम है, इसका क्या काम है। फिर उसके बाद में हम ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे इसी वीडियो में। तो गाइस यहाँ पे देखिए, आ, अब एक चीज़ और आपको यहाँ पे समझना चाहिए। मैंने बताया है कि File System का काम होता है सारी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करना प्रॉपर तरीके से। तो इसे क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है basically the Linux file hierarchy structure, जिसे हम एफ एच एस बोलते हैं। इसका जो फुल फॉर्म होता है वो File System hierarchy स्टैंडर्ड होता है, जो कि हर एक यूनिक्स लाइक ऑपरेटिंग सिस्टम को फॉलो करना होता है, ठीक है। वो एक, एक तरीके से गाइडलाइंस है। जैसे कि हम सी सी एन में बात करते हैं तो उसमें O S I reference model होता है, तो उसमें भी कुछ गाइडलाइंस होती है, उसे फॉलो करना पड़ता है। वैसे ही यहाँ पे भी File System hierarchy स्टैंडर्ड होता है, जिसे कि हर एक ऑपरेटिंग सिस्टम को फॉलो करना होता है लिनक्स में, और इसे लिनक्स फाउंडेशन मेंटेन करता है, ठीक है। इसके बाद में क्या है, यहाँ पे अगर हम बात करें तो अकॉर्डिंग टू दिस, अगर हम बात करें इसके हिसाब से लिनक्स फाउंडेशन या फिर एफ एच एस, तो इसमें क्या होता है, in the F H S all files and directories appear under the root directory even if they are stored on different physical और वर्चुअल डिवाइसेस। कहने का मतलब बड़ा ही सिंपल है कि आप जो भी चीज़ें क्रिएट करेंगे और according to file system hierarchy standard, वो सारी की सारी चीज़ें क्या है, सबसे पहले root directory में जाती हैं, चाहे वो किसी भी फिजिकल ड्राइव पे हो या फिर वर्चुअल वर्चुअल डिवाइसेस पे हो। तो आपको देखिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, मैंने एक वर्चुअल मतलब एक उबंटू पहले से ही इंस्टॉल करके रखा है दिखाने के लिए। तो हम एक और मशीन क्रिएट कर लेंगे, तो मैं जो चीज़ें बोल रहा हूँ वो आपको समझ में यहाँ से अच्छे से आ जाएगा कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। तो देखिए उबंटू इंस्टॉल्ड है। अब आप इसके प्लेसेस पे जाते हैं सपोज और माई कंप्यूटर पे, अब यहाँ पे File System पे जाइए तो देखिए सारा का सारा एज इट इज आ रहा है, बिन आ गया यहाँ पे, बूट आ गया। तो ये सब पहले का पहला ये क्या है, ये, ये root directory है, तो सारी की सारी चीज़ें root directory में जाएंगी, इसे हम root directory बोलते हैं बेसिकली, ओके। और इसके बाद में और आपको कुछ बताऊं मैं तो देखिए यहाँ पे, और इस तरीके की आपने जितनी सारी चीज़ देखी है, बिन, रूट और दिस दिस, इतने सारे नाम है, वो सब के सब root directory में है। तो आप जब पहला पेज ओपन करते हैं तो इसको root directory बोलते हैं, ठीक है। फिर से मैं इसको यहाँ पे क्लिक करके आपको File System पे जाता हूँ, तो ये वाला है, ये root directory है पूरा, इसके अंदर फिर इतने सारे File System आए। तो यहाँ पे वही चीज़ लिखी है, मैं इसको पढ़ नहीं रहा हूँ फिर से। और ये जो जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी सिर्फ लिनक्स पे यूज़ होगी, ठीक है, किसी दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम पे ये सारी चीज़ें इस्तेमाल नहीं हो सकती। ये ऑथोरिटेटिव है कि आप इसको सिर्फ लिनक्स पे ही इस्तेमाल करेंगे, दूसरे ऑपरेटिंग सिस्टम दूसरे प्लेटफॉर्म पे ये इस्तेमाल नहीं होगा। वेरी सिंपल। और ये सब कौन डिफाइन करता है, ये भी एफ एच एस डिफाइन करता है, उन्होंने गाइडलाइंस जारी करी है। तो गाइस अब हम आ गए हैं सबसे पहले रूट पे, ठीक है। रूट File System, इसका काम क्या है, तो आप यहाँ पे भी देखेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पे बिन दिख रहा है, बिन का भी बारे में अपन देखेंगे तो पहले रूट। तो अगर आप रूट को ओपन करते हैं तो इसके अंदर आपको फिर से बहुत सारी फाइल मिलती है। एक चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे, जब अभी हम आगे थोड़ी आगे जब ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे तो कहीं इस जी आर यू वी की भी चर्चा होगी, इसकी भी हम बात करेंगे। तो ये क्या होता है, हमको सेलेक्ट करना पड़ता है ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ इंस्टॉल करना है करके, ठीक है। तो ये कहाँ पे आया, देखिए बूट के अंदर आया। तो हम जब ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे, पार्टीशन क्रिएट करेंगे, तो ये वाला पार्टीशन इस्तेमाल करेंगे उसके लिए।
ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे रूट का क्या काम है। सो गाइस ये होता है primary hierarchy root and root directory of the entire file system hierarchy. तो ये, ये रूट, सॉरी मैंने जो अभी आपको बोला वो बूट दिखा दिया, ये बूट है, हम बात कर रहे हैं रूट की, तो ये पूरा का पूरा रूट है। इसका काम ही है कि जितनी File System है उनको एक जगह स्टोर करना, ठीक है। और ये जो बूट होता है ये तो हम सिर्फ ऑपरेटिंग सिस्टम को यहाँ पे रखने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये वाला इसका काम ही है। और हम यहाँ पे देख रहे हैं रूट, ओके, तो रूट ये वाला कहलाएगा आपका पहला पेज। वही मैंने यहाँ पे, अ, थोड़ा सा और आपको बताता हूँ। तो इसमें क्या है, every single file and directory start from the root directory only. Yes, ये root directory पे ही आ रहा है सारा का सारा, ओके। आप इसको कहीं बाहर नहीं दे सक-, देख सकते, आप यहाँ पे जब तक रूट पे नहीं जाएँगे आपको कुछ नहीं मिलेगा File System. दूसरी चीज इसके बारे में आपको और बताऊँ मैं, so only root user has the rights to write under this directory. तो यहाँ पे जो रूट यूजर रहेगा वही यहाँ पे लिख सकता है, कुछ चेंजेस कर सकता है। और इसमें क्या है आपको मैंने ये दिखा दिया। यहाँ पे दूसरा चीज क्या है, आ, इसमें रूट जो यूजर रहेगा उसकी डायरेक्टरी भी रहेगी, ओके। एंड, uh, यही मैं दिखा रहा हूँ आपको root directory क्या होती है करके। यहाँ पे रूट, uh, बेसिकली फाइल का काम क्या है, रूट फाइल का काम ये है इन, इन चीज़ों को दिखा, इन चीज़ों को यहाँ पे ऑर्गेनाइज करना। अब हम चलते हैं दूसरी की तरफ। दूसरी होती है बिन। तो इसका काम क्या होता है, देखिए, essential command binaries that need to be available in single user mode. For example, uh, मतलब यहाँ पे क्या है, एसेंशियल कमांड्स, जो जरूरी कमांड होती है, essential command binaries that need to be available in single user mode for all users. अगर उसके एग्जाम्पल देखें तो कैट हुआ, वन एस हुआ, सी पी हुआ, तो ये इस तरीके की कमांड को क्या है कंटेन करके रखता है बाइनरीज, और इस फोल्डर के अंदर आता है। और इसमें क्या है, कंटेन्स बाइनरी एग्जीक्यूटेबल्स, ओके, जो एग्जीक्यूट हो सके binary numbers. And common Linux commands you need to use in single user mode are located under this directory. तो अगर हम सिंगल मोड, मतलब जो भी कमांड हमें चाहिए सिंगल मोड यूजर अगर हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, तो जो भी उसके लिए कमांड चाहिए होती है वो इस फोल्डर में जाके स्टोर होती है और ये यहाँ पे ये, ये File System काम करता है। और इसमें दूसरी चीज़ क्या है, commands use by all the user of the system are located here. और अगर इसमें एक से ज़्यादा यूज़र है तो उनके अभी जो कमांड्स हैं जो भी यूज़ कर रहे हैं वो भी यहीं पे आके स्टोर होती है, जैसे कि P, P S, I S, ping, grep etcetera, ठीक है। और उसका फोल्डर लोकेशन यही होता है, वो फोल्डर लोकेशन भी यही होगा। हम बात कर रहे हैं बिन की, ठीक है, तो ये बिन फोल्डर है। तो इसके अंदर देखिए जितनी सारी चीज़ें मैंने बताया, ये बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी यहाँ पे। अब इसको स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं।
तो इनका अगर यूज़ पता है तो आप काम कर सकते हैं, कुछ भी अगर नहीं पता है तो कुछ मत कीजिए, क्योंकि कुछ भी अगर डिलीट विलीट हो गया तो फिर क्या होता है, ट्रबल शूटिंग मुश्किल हो जाती है, फंक्शन नहीं करता है प्रॉपरली ऑपरेटिंग सिस्टम। उसके बाद में आता है नेक्स्ट बूट। तो इसमें क्या होता है गाइस, बूट लोडर फाइल्स रहती है, जैसे कि कर्नल हुआ, I N I T T R D हुआ। कर्नल्स क्या होता है, इसका बेस फाउंडेशन है, बगैर कर्नल के लिनक्स चलेगा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरीके की फाइल्स वहाँ पे स्टोर होती है, आप देख, देख सकते हैं जाके बूट पे। अब वो बूट फोल्डर ओपन करेंगे हम, ये File System, ये बूट, तो यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरीके के नाम रहते हैं इनके, ठीक है, वो सब यहाँ पे स्टोर होते हैं। इसको भी ओपन करेंगे तो इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें मिलेगी आपको, और यही उसका इमेज है यहाँ पे। इसके बाद में नंबर फोर हम जाते हैं DEV। तो ये भी क्या है, असेंशियल डिवाइस फाइल्स। तो इसमें हम देखते हैं कि जैसे कि इसमें अगर हमने कुछ you know this includes terminal devices, जैसे कि यूएसबी और any other attach to the system, अगर हमने कुछ डिवाइसेस लगाए हुए हैं वहाँ पे एक्सटर्नल डिवाइसेस, तो वो उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे कंटेन होती है, यहाँ पे रहती है इस फोल्डर पे। इसका भी वहीं पे हमें ये फोल्डर मिल जाएगा। फिर से आप जाएंगे यहाँ पे तो ये फोल्डर भी हमें मिलेगा आराम से। यहाँ पे ये रहा, आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो इतनी सारी फाइल्स है इसके अंदर। इसके बाद में आगे हम जाते हैं तो वो है ETC। तो इसमें क्या है, host specific system wide configuration files होती हैं इसमें। तो इसका मतलब क्या होता है, इसमें देखिए contains configuration files required by all program. तो जो, जो जितने भी प्रोग्राम है उनको चलाने के लिए या चलने के लिए जो भी फाइल्स की ज़रूरत होती है कॉन्फ़िगरेशन, वो इस, इस पे रहती है। और दिस ऑल्सो कंटेन्स स्टार्टअप, अगर हम कुछ स्क्रिप्ट वगैरह लगा देते हैं, जैसे विंडोज़ में भी लगाते हैं स्टार्टअप और शटडाउन की, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे जाके स्टोर होती है, ठीक है। ये फोल्डर भी आपको मिल जाएगा वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो। इसके बाद में अगला है वो है होम। तो होम क्या होता है, इसमें यूज़र जितने भी रहेंगे उसकी प्रोफाइल बनती है, तो उनकी डिटेल यहाँ पे स्टोर होती है। जैसे कि अगर आप विंडोज़ में भी देखेंगे तो विंडोज़ में भी यहाँ पे क्या होता है, विंडोज़ में भी हम देखते हैं तो आपको यहाँ पे मिलेगा यूज़र्स करके, ठीक है। तो जितने भी यूज़र रहेंगे, जैसे कि एडमिन है, ऑल यूज़र है, डिफ़ॉल्ट है, डिफ़ॉल्ट यूज़र, पब्लिक है, तो उनकी सबकी प्रोफाइल यहाँ पे क्रिएट हो जाती है यहाँ पे, और उनकी जितनी भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे स्टोर होती है। तो उसका इमेज है, जैसे कि मैंने एक यूज़र बनाया है ये मेरे नाम का, और उसका डेस्कटॉप आएगा, डॉक्यूमेंट्स आएगा, सब सारी चीज़ें यहाँ पे रहेंगी उस यूज़र से रिलेटेड। नेक्स्ट है इसमें लाइब्रेरी, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर देखना चाहें तो एक बार और मैं दिखा देता हूँ। तो आप इसके लिए जाइए वापस, और हम बात कर रहे थे होम की, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मेरे नाम से एक फोल्डर बना है, उसके अंदर फिर उसका डेस्कटॉप है, तो डेस्कटॉप पे भी कुछ नहीं है और डॉक्यूमेंट्स भी कुछ नहीं, क्योंकि मैंने ऐसे इंस्टॉल किया है।
नेक्स्ट है लाइब्रेरी। तो इसमें क्या होता है guys, library essential for the binaries in bin and S bin. तो इसमें क्या है, library file names are either ID star और library star and so on like that. इस तरीके के इसमें नाम होते हैं। और ये एक फोल्डर है, इस तरीके से आप इसको देखेंगे तो ये भी मिल जाएगा। उसके बाद में आता है मीडिया। मीडिया का फोल्डर जो होता है, जैसे कि हमारे पास कुछ मीडिया आइटम हो तो वो यहाँ पे जाके उसकी फाइल्स स्टोर होती है, ठीक है। और temporary mount directory for removable devices, जैसे कि हम अगर कुछ रिमूवेबल डिवाइस इस्तेमाल कर रहे हैं, media C D ROM for C D ROM, तो उसकी डिटेल यहाँ पे स्टोर होगी। ये जो File System है उसको मैनेज करता है जो भी यहाँ पे रहेगा। एग्जाम्पल के लिए मैंने ये दिखाया है इमेज, बट अभी मेरे सिस्टम में कुछ भी नहीं है। अगर मैं मीडिया में जाऊँगा तो मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा क्योंकि कुछ है ही नहीं ये वाला। नेक्स्ट वन है mnt। तो ये क्या होता है, टेम्परेरी जो जो temporary mounted file systems, okay. हम यहाँ पे कुछ File System को माउंट कर सकते हैं टेम्परेरीली, तो एज ऑफ now कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। आगे बढ़ते हैं हम इसमें। ये होता है optional, optional application software package. तो इसका काम क्या है देखिए, it contains add on applications from individual vendors, और add on applications should be installed under either optional और ऑप्शनल सब डायरेक्टरी। तो जो भी हमारे पास कुछ अगर you know add ons की एप्लीकेशन वगैरह होती है तो वो डिटेल ये, ये File System उसको मैनेज करती है, ये फोल्डर। आप इसको देख सकते हैं, आपको अभी कुछ मिलेगा नहीं आ, क्योंकि अभी कुछ है भी नहीं है, कुछ इंस्टॉल वगैरह नहीं किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं sbin, और ये क्या होता है, sbin होता है essential system binary example F S C K, I N I T, root वगैरह वगैरह। तो इसका फोल्डर ये है, इसके बारे में आप अगर और पढ़ना चाहें तो जस्ट लाइक बिन होता है ये, S bin also contains binary executables. तो इसको ओपन करके देखते हैं हम ये वाला फोल्डर। हम sbin में आ गए हैं, ये वाला। तो इतनी सारी चीज़ें हैं यहाँ पे, इसमें बहुत सारी एग्जीक्यूटेबल जो एग्जीक्यूट हो सके वो बाइनरी फाइल्स रहती हैं। और the Linux command located under this directory are used typically by system administrator for system administrate for system maintenance purpose basically. तो यहाँ पे जो भी आ, क्या कहते हैं, आ, जो कमांड हम इस्तेमाल करते हैं सिस्टम मेंटेनेंस के लिए वो यहाँ से एग्जीक्यूट होती है, यहाँ पे रहती है इस फोल्डर पे।
इसके बाद में जैसे कि एग्जांपल की बात करें हम तो I P table, reboot, app, F disk और I P config वगैरह वगैरह, तो वो इस फोल्डर से एग्जीक्यूट होती है। यहाँ पे वो सारी इन्फॉर्मेशन रहती है इस File System में, एस विन में। इसके बाद में है SRV। तो ये SRV क्या होता है, ये बेसिकली सर्विस का शॉर्ट फॉर्म है। तो इसमें होता है लाइक अगर हम कुछ वेब सर्वर वगैरह का चला रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, या फिर कुछ data offered by F T P server है, तो उसकी इंफॉर्मेशन इस पे स्टोर होती है, ये File System उसको मैनेज करता है। तो अभी तो कुछ भी नहीं रहेगा वहाँ पे, खाली रहेगा। तो SRV स्टैंड करता है सर्विस को, और it contains specific services related, related data. कोई सर्विस है लाइक वेब सर्वर जैसा मैंने बोला, या एफ टी पी वगैरह, और उसमें जैसे कि C S V related data रहा, ठीक है। और अभी तो कुछ भी नहीं रहेगा, वो फोल्डर खाली रहेगा। उसके बाद में आ जाता है टेम्प। अगर हम ये टेम्परेरी वाला फोल्डर देखें, File System देखें, तो इसमें क्या होता है, जो भी टेम्परेरी फाइल वगैरह जनरेट होती है वो यहाँ पे जाके जनरेट होती है, या फिर ये फोल्डर उसको मेंटेन करता है। जैसे कि हम विंडोज़ में भी देखते हैं, विंडोज़ में अगर हम टेम्प लिखते हैं तो यहाँ पे ये जिस तरीके की फाइल आ रही है टेम्परेरी, तो इसी तरीके से लिनक्स में भी जनरेट होती है, तो वो ये File System उसको मैनेज करती है। और लाइक, uh, जो भी temporary files created by system and other users, okay, and files under this directory are deleted when system is rebooted. तो अगर हमने सिस्टम को रिबूट किया है तो वो सारा डिलीट हो जाता है लिनक्स में। तो अभी आप, अभी आप यहाँ पे जाएँगे तो आपको कुछ ना कुछ देखने को मिलना चाहिए। दे-, देखते हैं, टेम्प पे जाना है हमें, ये वाला फोल्डर। तो देखिए ये सारे, इतनी सारी चीज़ें मिल रही है अभी हमें। और इसके बाद में अगला है 14 नंबर का USR। तो ये क्या होता है, सेकेंडरी हायरार्की होता है रीड ओनली यूजर डेटा के लिए, and contain the majority of multi user utilities and applications. तो इसमें बहुत सारी यूटिलिटी एंड एप्लीकेशन वगैरह होती है, आ, जैसे कि, आ, आ, contains binaries, libraries, documentation and source code for second level, uh, programs. Okay, just like ये, uh, क्या होता है हमारा जैसे रिसाइकल बिन जैसा होता है, ठीक है। अगर कुछ इधर उधर हो गया तो हम यहाँ जाके उसको ढूंढ सकते हैं और आसानी से मिल जाता है वहाँ पे कुछ फाइल वगैरह। लाइक यहाँ पे देखिए U S R bin contains binary file for user program. Okay, user program की बात कर रहे हैं हम। If you can not find a user binary under bin, अगर हमको ये बिन के अंदर नहीं मिल रही है तो हम उसको, अ, यू एस आर बिन पे जाके ढूंढ सकते हैं। जैसे कि अगर कुछ at A W K C C less S C P इस तरीके की अगर फाइल हमको चाहिए तो अगर हम आप देखना चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं, हम बात कर रहे हैं ये वाले की, तो हम यहाँ पे जाके उसको चेक कर सकते हैं। अगर कुछ यहाँ पे ढूंढना हो, ऐसे कि एस बिन भी है इसके अंदर और एस आर, बहुत सारी चीज़ें हैं। इधर हम अगर ढूंढेंगे तो मिल जाएगी आसानी से, अगर वो यूज़र यहाँ पे नहीं मिल रहा है, अगर यूज़र बाइनरी अंडर बिन में नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे फिर यहाँ पे ढूंढ लेना चाहिए। इसके बाद में वैसे ही और कुछ चीज़ें लिखी हैं यहाँ पे ढूँढने के लिए ही, जैसे कि हमने अभी इसमें देखे थे कि यूज़र प्रोग्राम, अब उसी में जैसे कि like you know win contains binary file for system administrator, तो उस कंडीशन में भी अगर आपको कुछ सिस्टम बाइनरी नहीं मिल रहा है तो आपको S U S R bin में sbin में ढूंढना चाहिए, यहाँ पे जाके ढूंढना चाहिए ए वाले पे। हम यहाँ पे पीछे आ गए हैं, इस पे ढूंढना चाहिए इधर पे जाके, अगर आपको यहाँ नहीं मिल रहा है तो। आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके से और है कि user library contains libraries for S U S R bin and U S R S bin, और बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे इसके अंदर रहती है। आप जैसे जैसे ओपन करेंगे हर एक के अंदर कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी। नेक्स्ट वन देखते हैं अब हम, वो है प्रॉक। ठीक है, तो इसका काम क्या होता है, virtual file system providing process and kernel information as files. In Linux correspondence to procs fs mount generally automatically generated and populated by the system on on the fly. तो बेसिकली इसमें होता है क्या है, प्रॉक्स का काम क्या है, लेट मी टेल यू। इसमें क्या होती है, सिस्टम प्रोसेस की इंफॉर्मेशन कंटेन करता है। It contains information about system process and this is a pseudo file system contains information about running process, कितनी सारी प्रोसेस वहाँ पे रन हो रही है, कौन कौन से प्रोसेस रन हो रही है। और ये क्या है, this is a virtual file system with text information about system resources. जो भी सिस्टम रिसोर्सेस है वो टेक्स्ट के फॉर्म में रहती है वो इंफॉर्मेशन, जैसे कि प्रॉक, अप टाइम एंड ऑल। तो ये एक फोल्डर है, उसके अंदर आप देखेंगे तो आपको फिर बहुत सारे फोल्डर मिलेंगे, फिर आप उनको ओपन करेंगे तो उनके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें रहती है। तो एक फोल्डर देख ही लेते हैं हम इसका जाके। तो हम यहाँ पे जाते हैं और हम बात कर रहे हैं ये वाले फोल्डर की। ठीक है, तो आप अगर एक फोल्डर ओपन करेंगे तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन फिर से मिलेगी, डिटेल मिलेगी इसमें। तो आपको अगर इन सब का आइडिया तो आप आसानी से इन सब चीज़ों को देख सकते हैं, बट uh, कोशिश करिए कि इनको ज़्यादा छेड़छाड़ ना करें करके। और तो गाइस यहाँ पे हमने पूरा File System का चैप्टर देख लिया, File System को समझ लिए। अब उन File System को इस्तेमाल करते हुए हम एक ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करेंगे, एक उबंटू इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, तो उसमें क्या होता है, देखिए मैंने कुछ वीडियो में बताया है कि उबंटू अगर हम क्लाइंट ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हैं लिनक्स के, तो हमें उसमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी मिल जाता है और सी एल आई मोड जो कमांड लाइन इंटरफेस भी होता है। तो हम क्या है इसमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पे हमें ये फैसिलिटी मिलती है कि आप जो हार्ड डिस्क है उसमें मल्टीपल पार्टीशन बना सकते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, या तो आप पूरा का पूरा स्पेस भी दे सकते हैं। तो हम वही करेंगे जैसे कि विंडोज़ में करते हैं, मल्टीपल हमने यहाँ पे हार्ड डिस्क बना लिए, किसी मल्टीपल पार्टीशन कर लिए, किसी एक पे हम ऑपरेटिंग सिस्टम को रख देंगे और बाकी को हम डेटा के लिए इस्तेमाल कर लेंगे एज पर आवर रिक्वायरमेंट। तो वही हम इस, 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 इस अब यहाँ से सीखेंगे आगे। तो उसके लिए क्या होता है, हमको लाइक you know एक बूट, बूट पार्टीशन क्रिएट करना पड़ता है, root directory क्रिएट करना पड़ता है, स्वैप क्रिएट करना पड़ता है, होम डायरेक्टरी। तो ये चार हमको होम पार्टीशन क्रिएट करना पड़ता है। तो ये चार हम अब यहाँ से सीखेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको इन चीज़ों के बारे में भी समझना चाहिए। तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं manual disk partition, okay, so advance और Manual disk partition हमें कहाँ पे मिलता है? आ, जब हम लाइक ग्राफिकल इंटरफेस अगर इस्तेमाल करते हैं उबंटू 4 का, I mean Ubuntu operating system 11.04 की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास यही इमेज है इसलिए मैं यही इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक और वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं। तो ये हम वर्चुअल मशीन क्रिएट करते हैं। ये मैंने लिनक्स ले लिया, उबंटू ले लिया और इसको नाम दे दिया 2, और कहीं मुझे इसको रखना पड़ेगा ये वर्चुअल फाइल। तो देखिए मैं यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ, just A S T F name I gave it, मैंने यहाँ पे इसको नाम दे दिया। और इसके बाद में इसको नेक्स्ट कर देंगे। इसको आप लाइक पचास जी बी का स्पेस भी दे दिया मैंने। और यहाँ पे आप प्रोसेसर मेमोरी बढ़ा सकते हैं आप, जैसे मैंने इसको चार जी बी से ऊपर दे दिया, पाँच जी बी। और आप यहाँ पे I S O को माउंट कर देंगे। तो मेरे पास अभी ये काफ़ी पुराना हो गया है, एक इमेज रखी है उसी को मैं दिखा रहा हूँ आपको। अगले कुछ वीडियो में नए नया कुछ इस्तेमाल करेंगे और इसके बाद में आप इसको रन कर देंगे तो ये वर्चुअल मशीन आपका इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस हम यूज़ करेंगे इसको इंस्टॉल करने के लिए, ठीक है। और देखिए ये आना चाहिए इंस्टॉलेशन के लिए। तो देखिए उबंटू 11.04 स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ चीज़ें देखते हैं हम। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, जब हम इसको इंस्टॉल करते हैं तो on default installation of Ubuntu 11.04 the installer created just two partition. तो जो डिफॉल्ट रहेगा उसमें दो पार्टीशन क्रिएट होते हैं। पहला root directory क्रिएट होगा and the second one swap. Swap क्या होता है, root directory क्या होती है, अभी हम देखते हैं इनको, ठीक है। तो अगर हम डिफ़ॉल्ट इस्तेमाल कर रहे हैं तो दो क्रिएट होगी, लेकिन हम मैनुअली है कितनी क्रिएट कर सकते हैं, कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो हम इसमें देखेंगे। तो जो होता है क्या है, जो रिकमेंडेड होता है उसमें हम फॉलोइंग I mean चार पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं मैन्युअली। तो वो चार मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे। वो चार क्या होते हैं, पहला होता है बूट, दूसरा होता है root directory, फिर स्वैप होता है, फिर होम होता है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या हुआ इसके साथ में। तो देखिए आपको ऑप्शन आ गया है कि भाई आप, आप ट्राई उबंटू करना चाहते हैं या इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो मेरे पास क्या है, इमेज थी, मैंने इसलिए इमेज लगा लिया इसमें। आप सीडी बना सकते हैं या तो फिर लाइक यूएसबी को बूटेबल बना सकते हैं, वहाँ से बूट करा सकते हैं। तो मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ उबंटू, तो ये मैंने क्लिक किया। अब मुझे यहाँ पे क्या है, ये चेक कर रहा है आप इंटरनेट से कनेक्टेड हैं कि नहीं। अगर आप इंटरनेट से, अभी मैं कनेक्टेड नहीं हूँ तो मेरे को यहाँ क्रॉस आ रहा है, अगर रहता तो यहाँ पे चेक मार्क आता। तो उससे क्या होता है, वो इंटरनेट से कनेक्ट करेगा और अगर हम ये ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं तो ये अपडेट वगैरह को इंस्टॉल कर देगा और कुछ यहाँ पे थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर है उनको भी डाउनलोड करके अपडेट कर देगा। तो मैं वो सब नहीं कर रहा हूँ, जस्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे। तो अब देखिए जो मैं बोल रहा था वही यहाँ पे आ रहा है। आ, आ, जैसे कि अब हमें अगर यहाँ पे ये पहला ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं आ, तो हमें यहाँ पे क्या है, सो गाइस हमको क्या है, ये चार पार्टीशन यहाँ पे क्रिएट करने पड़ते हैं और सबका अलग-अलग रोल है, ठीक है। तो अभी मैं आपको थोड़ा सा और आगे ले जाऊं तो देखिए हम इस विंडो पे हैं अभी। अगर आपके पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो वो अपग्रेड करने के लिए भी बोलता है, लेकिन हमारे पास कुछ भी नहीं है, ये फर्स्ट इंस्टॉल कर रहे हैं। तो हमारे पास क्या आ रहा है, erase this and something else, आप कुछ अदर और करना चाहें तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए मैं दोनों को दिखाता हूँ। अगर हम जो पहला वाला ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे क्या है, फॉरवर्ड, तो ये जितना स्पेस है उसको पूरा का पूरा स्पेस एक ड्राइव में ले लेगा और ये डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन कहलाता है। और ये दो पार्टीशन क्रिएट करेगा, वन एक जो बूट करने के लिए रहेगा, दूसरा स्वैप, ठीक है। बट हमको ये नहीं चाहिए, हम अब मल्टीपल पार्टीशन सेपरेट बनाना चाहते हैं, जैसे कि टेन जी बी का हुआ, ट्वेंटी जी बी का हुआ, तो उसके लिए हम समथिंग एल्स सेलेक्ट कर लेंगे और इसको फॉरवर्ड पे क्लिक। तो देखिए यहाँ पे अभी हमको कुछ भी नहीं दिखा रहा है, ठीक है, बट यहाँ पे हार्ड डिस्क दिखा रही है। यहाँ पे अगर देखें आप, device for boot loader installation, but हमें वो सारी चीज़ें यहाँ पे चाहिए। तो वो क्या है, आ, मैं आपको एक एक करके बताऊंगा यहाँ पे। तो आप सबसे पहले यहाँ पे देखिए बूट, अगर हम जो पार्टीशन बना रहे हैं उसका काम क्या है। तो यहाँ पे क्या होता है, this is where program critical for booting the system will reside. तो जो भी प्रोग्राम, जो क्रिटिकल प्रोग्राम होते हैं बूट करने के लिए, वो यहाँ पे रहेंगे। उसके बाद में root directory, और root directory में मैंने आपको अभी जस्ट दो तीन स्लाइड पहले बताया है कि root directory का काम क्या होता है। जितना भी प्रोग्राम वगैरह हम इंस्टॉल करते हैं, जितनी भी File System क्रिएट होती है, वो यहाँ पे आके स्टोर होती है। उसके बाद में स्वैप, स्वैप क्या होता है, जो भी हमारे पास स्पेस होता है अनफॉर्मेटेड और अनयूज्ड ठीक है, वो यहाँ पे वर्चुअल मेमोरी के जैसे स्टोर होता है, वो वर्चुअल मेमोरी बन जाता है। और होम, होम ऐसा है कि जहाँ पे भी हम जितने यूज़र क्रिएट करते हैं, जैसे कि मैंने अब दिखाया था दो स्लाइड पीछे ही मेरे नाम का उसमें जाके, अ, यहाँ पे होम डायरेक्टरी पे, तो उनकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे जाके स्टोर हो जाती है, उनके files, folders, correct. I hope कि आप लोगों को इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं हो रही होगी। तो जैसे कि मैंने यहाँ दिखाया था, वंस अगेन आपको दिखाता हूँ, दिखाता हूँ मैं यहाँ पे, और हम बात कर रहे थे ये वाले की, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक है तो उसकी डिटेल आ रही है, और ये वाला है तो यहाँ पे जो सिस्टम को बूट करने के लिए वो फाइल आ रही है। देखिए ये वाला भी इस्तेमाल करेंगे हम इंस्टॉल करते वक्त, ऐसा कुछ पढ़ने को मिलेगा। और जो सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है ये root directory है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको चार बनाने पड़ेंगे, और यहाँ पे एक स्वैप भी रहता है, वो, वो दिखेगा नहीं यहाँ पे, ठीक है। और ये है तो गाइस यहाँ पे देखिए, और सबसे पहले ये क्या है, ये सारी चीज़ें हमें कब दिखेगी, जब हम ग्राफिकल इंस्टॉलर इस्तेमाल करें, ठीक है। तो हम ग्राफिकल इंस्टॉलर इस्तेमाल कर रहे हैं, तो सबसे पहले देखिए हम यहाँ पे आ गए हैं। तो अभी क्या जो इमेज आपको अभी का जो स्क्रीन दिख रहा है वो ऐसे नहीं दिख रहा है, क्योंकि उसका एक रीज़न है। रीज़न ये है कि यहाँ पे जो हमने अगर कोई हार्ड डिस्क इस्तेमाल कर रहे हैं, पुरानी हार्ड डिस्क जिसमें मल्टीपल ड्राइव बनी है, फॉर एग्जांपल ये वाली अगर हार्ड डिस्क इस्तेमाल करता हूँ तो मुझे ये सब का सब यहाँ पे दिखेगा, जैसे ये दिख रहा है। तो उसको सबसे पहले या तो मैं सारा का सारा ड्राइव डिलीट कर दूं, तो डिलीट करना बेहतर है। अगर आप कुछ नया नया चीज़ कर रहे हैं तो आप उसको डिलीट करके ही फॉर्मेट करके इस्तेमाल करें, तब जाके आपको इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। तो इसको सब डिलीट कर देते हैं हम फर्स्ट। अगर आपने कुछ नई हार्ड डिस्क लगाई है तो उसको आप पहले इनिशियलाइज करें, उसको स्टार्ट करें, जैसे कि हमने यहाँ पे किया। तो देखिए अभी ने-, नेक्स्ट स्क्रीन आपको दिखाता हूँ मैं। तो नेक्स्ट स्क्रीन में देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है फ्री स्पेस। तो इस तरीके से आना चाहिए, तभी जाके हम पार्टीशन कर सकते हैं। तो जो, जो हार्ड डिस्क लगी है ये वाली, इसको आप पहले इनिशियलाइज करें, उसको शुरू करें, ठीक है, जब जाके हम पार्टीशन क्रिएट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, अभी हमारे पास एक डिस्क है, ये डिस्क लगी है, तो इसको आप पहले इनिशियलाइज करो। तो इसको क्या है, न्यू पार्टीशन टेबल पे क्लिक करेंगे और इसको कंटिन्यू। तो देखिए मेरे पास भी अभी फ्री स्पेस आ गया है, आ गया है, वेरी सिंपल। और अब इसको जाके हम पार्टीशन करेंगे। तो अभी क्या करना है इसमें, अब आप इसको सेलेक्ट करके ऐड पे क्लिक करेंगे तो इस स्पेस को भी आपको अवेलेबल कराना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें जो फर्स्ट पार्टीशन बनेगा वो हमारा बूट का, बूट का होगा, बूट, बूट हम देंगे, उसको दिखाता हूँ मैं कैसे। और अब यहाँ पे हमको पार्टीशन करना है इसके, तो हमको ऐड पे क्लिक करना है, ठीक है। और उसके पहले आप ये देखिए कि पार्टीशन होता क्या है, आपको पता होना चाहिए। पार्टीशन क्या होता है, हम एक किसी पोर्शन को, किसी चीज़ को मल्टीपल उसमें डिवाइड कर रहे हैं और वो सब इंडिपेंडेंट होते हैं। जैसे कि आप इसको पढ़ भी सकते हैं, a partition is a logical independent section of hard disk drive. तो मैंने इसमें तीन बना दिए हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे और चीज़ें देखते हैं, आपको अब भी आएगी वहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे लिखा है। और हम पार्टीशन की बात कर रहे हैं तो उसके जो टाइप होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं, तीन टाइप हैं। वन प्राइमरी होता है, एक एक्सटेंडेड होता है और एक लॉजिकल होता है। तो गाइस हम देखें, जब हम यहाँ पे पार्टीशन क्रिएट करते हैं तो हम यहाँ पे क्या है, हम चार पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। जो चार पार्टीशन है मैंने बताया उन पार्टीशन के नाम, ये वाले सिर्फ चार पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं। अब इसके बाद में अगर मान लीजिए क्या हो गया, आ, अभी आपको और पार्टीशन की ज़रूरत है, तो आपको इन्हीं पार्टीशन को इस्तेमाल करके और पार्टीशन क्रिएट करनी पड़ेंगे, तो उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सटेंडेड पार्टीशन बोलते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद में लॉजिकल पार्टीशन जो रहता है, फिर system makes it possible to create an unlimited number of partition under it and those partitions are called logical partition. तो मतलब जो बाकी के प्राइमरी तो हमने बना लिया, हमें कहा हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना है, स्वैप बना लिया एक, और उसके बाद में जो भी बचा रहता है उसको हम लॉजिकल पार्टीशन क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पे मैं एक एक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हम देखें यहाँ पे, तो ये तो हमारे पास एक अभी हार्ड डिस्क आया, ये हार्ड डिस्क का स्टेटस है कि हमारे पास फिफ्टी जी बी प्लस की एक हार्ड डिस्क है। तो उसको आप पहले शुरू करेंगे तो देखिए उसके लिए क्या करना है, आपको शुरू करने के लिए ये स्पेस है, तो आप इस हार्ड डिस्क को अटैच करेंगे सिस्टम के साथ, तो इसको ऐड करिए और ये प्राइमरी हार्ड डिस्क बनाइए इसको। यहाँ पे आप बिगिनिंग सेलेक्ट सेलेक्ट करेंगे, सब पढ़ सकते हैं, जैसे कि type for the new partition, primary और लॉजिकल। तो हम प्राइमरी ले रहे हैं और इसका साइज पूरा का पूरा लेना है, लोकेशन इसको बिगिनिंग, और यहाँ पे File System आप डिफ़ॉल्ट चार होता है ई एक्स टी फोर, तो आप यही ले लें, और माउंट जो माउंट पॉइंट होता है उसको ऐसा ब्लैंक छोड़ दें और इसको ओके कर दें। तो अब हम ये इसको पार्टीशन क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। ये एक्टिव हो गई है ये ड्राइव, और इसके लिए अब हमें क्या करना होगा आगे का देखते हैं हम। तो अब हम आगे जाएंगे, अब आप इस यहाँ पे न्यू पार्टीशन क्लिक, क्लिक करते हैं और ये फ्री स्पेस है, अभी फ्री स्पेस करेंगे उसके बाद में आगे का। तो इस तरीके से इतना करके छोड़ देंगे हम फ्री स्पेस पे। अब देखिए फर्स्ट पार्टीशन अगर आपको क्रिएट करना है तो अभी देखिए मैंने क्या किया है, इसको ध्यान से देखिए, फ्री स्पेस करके छोड़ दिया है, ठीक है, इधर कुछ भी नहीं आ रहा है, तो आप फ्री स्पेस कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे ऐड का बटन आना चाहिए। और पहला पार्टीशन के बारे में कुछ चीज़ें देखें जब हम क्रिएट करते हैं तो ये रिकमेंडेड है, ठीक है, कि जब आप फर्स्ट पार्टीशन क्रिएट कर रहे हैं तो ये क्या है, बूट को माउंट होना चाहिए, ठीक है। और जो डिफ़ॉल्ट File System होता है वो the default file system for boot on Ubuntu is E X T two होता है, ठीक है। अगर हम बूट पार्टीशन क्रिएट कर रहे हैं उबंटू पे तो उसके लिए फाइल File System डिफॉल्ट क्या रहेगा, ई एक्स टी। और हम इस पे क्या है फोर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, E X T four, okay. And इसके बाद में the partition number of this this इस तरीके से आएगा, D E V S D A one, ठीक है। तो अभी देखते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। और इसमें देखिए यहाँ पे स्पेस का भी है कि आप इसको कम से कम five hundred, five hundred M B space दे सकते हैं, और ये कुछ तीस एम बी के आसपास इस्तेमाल करता है, बट आप इसको ज़्यादा स्पेस दीजिए क्योंकि आज के टाइम पे हमारे पास हार्ड डिस्क बहुत बड़ी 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 आने लग गई है, ठीक है। क्योंकि जब अगर हम इसको अपडेट करेंगे, अपग्रेड, अपग्रेड करेंगे बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम को, तो आपको ज़्यादा स्पेस लगेगा। तो बड़ा ही सिंपल है। तो हम फर्स्ट पार्टीशन को देखते हैं। ये हमारा फर्स्ट पार्टीशन का स्क्रीन है मान लीजिए। तो आप इसको प्राइमरी क्रिएट करना है, स्पेस आप जितना देना चाहें वो यहाँ पे दे देंगे, और यहाँ पे File System सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद में इसको बूट सेलेक्ट करेंगे, माउंट, ठीक है। तो हम देखिए इसको करते हैं यहाँ पे। तो देखिए ये फ्री है, ऐड पे क्लिक किया मैंने प्राइमरी, और अब मैं इसको चाहता हूँ कि मैं इसको पाँच जी बी स्पेस दे दूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे five six zero eight seven ले दिया है, और बिगनिंग है, File System मैं चेंज कर सकता हूँ दो या फिर डिफ़ॉल्ट चार, तो ले, मैं डिफ़ॉल्ट ही इस्तेमाल करता हूँ, चार, चार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, डिफ़ॉल्ट दो है, ठीक है। तो मैंने चार ले लिया। अब इसको हम माउंट करेंगे किसके साथ, बूट के साथ, एंड क्लिक ओके। तो देखिए मेरे को यहाँ पे एक पार्टीशन मिल गया। ये इसी तरीके से अब जो बाकी के पार्टीशन भी हम क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो बाकी का क्या हो गया, आ, इस तरीके से आ गया। एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे हमको ये D E V S D A one आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो भी एक बार आप वेरीफाई कर लीजिए। तो देखिए D E V S D A one आ गया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद में आगे फिर से हम इसको ऐड करेंगे ये फ्री वाले स्पेस पे, तो ये सेकंड पार्टीशन। तो सेकंड पार्टीशन हम स्वैप के लिए बनाएंगे। तो ये क्या होता है, स्वैप मैंने बताया था कि ये वर्चुअलाइज जो अनयूज्ड स्पेस है उसको कंटेन करता है।
और इसमें देखिए अगर हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, the installer will attempt to create, इसको ये बाय डिफॉल्ट लॉजिकल बना देगा, लॉजिकल के लिए खुद ब खुद सेलेक्ट कर लेगा। और like boot it could also be primary partition, आप हम इसको प्राइमरी पार्टीशन भी बना सकते हैं। The first logical partition of extended partition is, uh, like, uh, अगर हम जो हमारे पास available primary, uh, the first logical partition of an extended partition is, uh, यहाँ पे पाँच आ जाएगा। अगर हम एक एक्सटेंडेड पार्टीशन को अगर एक लॉजिकल पार्टीशन बनाते हैं तब उस कंडीशन में हमें यहाँ पे पाँच दिखेगा, ठीक है। और if you create this partition as a primary partition then वो हमारे पास दो रहेगा यहाँ पे। तो हम एक्सटेंडेड वगैरह का, आ, आ, यहाँ पे कौन सा ले रहे हैं, हम लॉजिकल इस्तेमाल करेंगे और देखते हैं हमें क्या मिल रहा है यहाँ पे स्वैप का, ठीक है। क्या आ रहा है, हम स्वैप सेलेक्ट करके देखेंगे तो हमें वो एक्सटेंडेड क्रिएट हो रही है या फिर प्राइमरी, वो हम अभी देख लेंगे। और यहाँ पे फिर स्वैप एरिया सेलेक्ट करना है और माउंट इसको डिसेबल हो जाता है, आप इसको जितना स्पेस देना चाहें वो आपके ऊपर है। तो देखिए वही हम करते हैं, ये मैंने ऐड पे क्लिक कर दिया, ये लॉजिकल खुद ब खुद सेलेक्ट हो गया। अब मान लीजिए इसको हमें तीन जीबी का स्पेस दे रहा हूँ मैं इसको, और यहाँ पे हम यूज एस पे ही हमको जाके इसका ऑप्शन मिलेगा like swap area and click okay, ठीक है। इस तरीके से हमको इसको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे देखिए ये पाँच आया एस डी ए फाइव। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब मैंने यहाँ पे बताया था कि the first logical partition of an extended partition is dev S D A five. तो हमने इसको क्या बनाया है, logical partition of extended partition. Extended partition का हमने इसको लॉजिकल पार्टीशन बनाया, तो इसलिए ये पाँच आ गया। अगर हम इसको प्राइमरी सिलेक्ट करते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे दो दिखाएगा, ठीक है। तो हम प्राइमरी नहीं ले रहे हैं, आगे बढ़ते हैं। तो ये हमारा क्रिएट हो गया दूसरा पार्टीशन। अब थर्ड पार्टीशन, थर्ड पार्टीशन का कंडीशन ये है, the installer recommends a minimum 4.4 GB. तो हमको कम से कम 4.4 जीबी का स्पेस चाहिए अगर हम उबंटू 11.04 इस्तेमाल कर रहे हैं तो। और but on a new installation just 2.3, हमको मिनिमम 2.3 पे भी इंस्टॉल हो जाएगा, लेकिन जितना ज़्यादा स्पेस दें उतना अच्छा है। तो ये भी क्या होगा, ये भी लॉजिकल बना लेंगे इसको, और हम यहाँ पे, यहाँ पे ये वाला सिंबल इस्तेमाल करेंगे अब। ओके, एंड File System हम, अ, चार भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो भी, तो इसके लिए हम ई एक्स टी फोर इस्तेमाल कर लेंगे। बड़ा ही सिंपल है ये। और लेट मी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे मैं कैसे करते हैं इसको। तो देखिए फिर से हमें फ्री स्पेस ही इस्तेमाल करना है। आप उस पर क्लिक करेंगे ओके पे, मान लीजिए आप इसको अब, अ, चार जी बी रैम देना चाहते हैं, या फिर मान लीजिए मैं उसको चौदह जी बी रैम दे दिया, और लॉजिकल यही वाला रहेगा File System एंड अब मैंने इसको दे दिया ये वाला सिंबल। तो ये root directory का सिंबल होता है बेसिकली। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप पीछे भी जा सकते हैं कि ये क्या किया करके मैंने, तो आप यहाँ पे ये वाली स्लाइड पे देख सकते हैं। कहाँ पे, यहाँ पे हमने एक boot के लिए क्रिएट कर लिया है, स्वैप क्रिएट कर लिया है, अब root directory के लिए, और हम फिर होम वाला क्रिएट करेंगे। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए मैं स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप पढ़ पढ़ के भी इसको फॉलो कर सकते हैं, देख सकते हैं, मिस्टेक होने की गुंजाइश बहुत कम होती है यहाँ पे। ठीक है, हम थर्ड पार्टीशन बना रहे हैं और ये हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और चौदह जी बी रैम मैंने दे दिया इसको और जस्ट क्लिक ओके। सो आप देख सकते हैं कि यहाँ हमें यहाँ पे आ, ये मिल गया, एक और लॉजिकल मिल गया एक्सटेंडेड के अंदर। ठीक है, तो वो पाँच और छः से बढ़ रहे हैं अब। इसके बाद में फिर हमारे पास थोड़ा फ्री स्पेस बचा। अब जो जितना भी हमारे पास स्पेस बचा है उसको हम होम डायरेक्टरी के लिए दे देंगे। So the final partition will be home. The file system is E X T four and you may use the available space. पूरा का पूरा स्पेस हम इसको दे देंगे जितना भी बचा। तो सिर्फ हमको यहाँ पे होम सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए आप फिर से यहाँ पे चले जाएंगे और इसको ऐड कर देंगे। तो देखिए जितना स्पेस बचा वो यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आप होम सेलेक्ट कर लेंगे और क्लिक कर देंगे ओके। तो देखिए यहाँ पे हमको क्या है, पूरे चार हमने पार्टीशन बना लिए हैं, एक दो तीन चार। ठीक है, एक boot का, एक स्वैप का, एक root directory और एक होम। अब हमको फाइनल ये मिल गया है। आ, इसके बाद में आप, आप जिस भी ड्राइव में चाहें वहाँ पे आपका ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उसके लिए भी एक रिकमेंडेशन है। देखिए यहाँ पे back to the main manual window you can see just created before, हमने जो क्रिएट किया वो वहाँ पे दिखेगा। अब मैं एक चीज़ कह रहा था आपको कि हम देखिए जहाँ पे भी हम ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करेंगे जी आर यू बी फोल्डर एक मैंडेट होगा। ठीक है, तो वो हमको सेलेक्ट करना है। तो देखिए अगर मैंने एक जो ऑलरेडी इंस्टॉल किया है तो ये, ये कहाँ आ रहा है, ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान देना चाहिए। इसमें क्या है, सिस्टम को boot करने के लिए जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी फाइल्स वगैरह है वो आएगी। तो वो सब मुझे कहाँ मिल रहा है, आ, वो मुझे मिलेगा boot के अंदर, ये वाले के अंदर, ये, ये फोल्डर। तो मैं सेलेक्ट कर लूँगा कोई एक पार्टीशन मुझे कहाँ रखना है। तो ये वाला boot के अंदर आ रहा है तो मैं उसको boot में ही सेलेक्ट करूंगा कि आप यहाँ पे इंस्टॉल करें करके। अब देखिए यहाँ पे ऑन अ स्टैंड अलोन, मतलब जैसा हम इंस्टॉल कर रहे हैं, the best location is the default in in the master boot record of the disk.
डिफ़ॉल्ट लोकेशन अच्छी होती है, बट, uh, इसमें दूसरी चीज़ क्या है, it is also possible to install it in the boot portion, ठीक है। तो मैं इसको बूट पे ही इंस्टॉल करूँगा, बट ये रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है। तो हम कर लेते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है क्योंकि ये स्टैंड अलोन है, हम घर पे चल, इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। और इस तरीके से हम ये वाले पे पहुँच गए हैं पहले ही। और आप यहाँ पे, अ, जाएंगे अब इस पे और आप इसको देख सकते हैं कि, अ, लाइक इस पे इंस्टॉल कर रहा हूँ मैं बूट वाले पे ही, ठीक है। और या फिर आप कोई दूसरा ले सकते हैं, जैसे कि ए, ए, एक ट्राई मार के देखते हैं कि होता कैसे है। जैसे कि मैं इसको किस पे इंस्टॉल करूं, आ, ये लॉजिकल जो मैंने बनाया है, ठीक है, ये लॉजिकल जो मैंने बनाया है या फिर जो लॉजिकल वाले को ही मैं एक क्लिक करके देखता हूँ क्या रहा। बाकी मैं तो इस्तेमाल ये करना चाहता हूँ और इंस्टॉल ना हूँ, क्योंकि इसमें तेरह जी बी कर रहा है मैं, तो ये इंस्टॉल हो रहा है, वहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा आसानी से, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वो जस्ट पार्टीशन हमने दिखा, मैंने दिखाया था कि कैसे क्रिएट करते हैं, बूट पे भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या है, गो बैक नहीं जा सकता, तो आप कोशिश करके देखिए, आप जब इंस्टॉल करेंगे तो आप उसको बूट वाले पार्टीशन पे इंस्टॉल करें। आपको यहाँ पे आ, नाम देना है, अब यहाँ पे आपका लोकेशन आप इसको कहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम इसको आ, कोलकाता टाइम जोन पे इस्तेमाल करेंगे। इसको फॉरवर्ड कर दीजिए आप। और अब इसको कीबोर्ड के लिए लेआउट पूछ रहा है ये, तो हम यूएसए का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे आप नाम दे दीजिए, मैं अपना नाम दे देता हूँ। और यहाँ पे आप मशीन का नाम चेंज कर देंगे, वर्चुअल मशीन जीरो टू कर दिया मैंने। और यहाँ पे पासवर्ड लगा दीजिए। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन भी है कि आप लाइक पासवर्ड से लॉगिन करना चाहें या फिर लॉगिन ऑटोमेटिकली, बट पासवर्ड से मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप इवन होम फोल्डर को इनक्रिप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से फॉरवर्ड करता हूँ मैं, फिर यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इंस्टॉल हो रही हैं, जो भी एप्लीकेशन है, यूटिलिटीज़ वगैरह हैं। और इस तरीके से ये इंस्टॉल हो जाएगा जल्द ही, और हमको फिर जैसा ये मशीन है वैसा मशीन मिल जाएगा। वही सारी चीज़ें यहाँ पे भी आएंगी, जितनी ये चीज़ें आपको दिख रही हैं। और इस तरीके से गाइस बड़ा ही सिंपल है, step by Step जाए आप सीख सकते हैं, ऐसी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, ये बड़ी चीज़ नहीं है कि हम नहीं सीख सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको धीरे-धीरे चीज़ें ध्यान से सीखना है। आप किसी भी वीडियो को फॉरवर्ड करके नहीं सीख सकते कि आपने कोई वीडियो फॉरवर्ड कर करके देख लिए और हो गया, तो वो नहीं होता, उससे चीज़ें पता नहीं चलती हैं। अब देखिए इसमें जैसे कि some, some of our favourites like you know software वगैरह आ रहे हैं इसमें, स्टेलेरियम, इंकिस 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 पे क्या लिखा है, इंक्स कैप लिखा है, फ्रोजन बबल लिखा है, और और चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं, like have fun with your photos. अभी ये इंस्टॉल हो गया, इसको रिबूट कर देंगे, रीस्टार्ट कर देंगे, हमको दूसरी मशीन भी मिल जाएगी। उसमें लॉगिन करके देखेंगे हम, अब वो रिबूट हो ही गया है तो फाइनल वेरिफिकेशन। आने वाले वीडियो में हम सब इन सब चीज़ों के बारे में सीखेंगे, ये क्या है, ये क्या है, एक एक करके, जो मेरा नेक्स्ट वीडियो रहेगा। और फिर उसके बाद में और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, कमेंट लाइक शेयर ज़रूर करें और नोट ज़रूर बनाएँ गाइस। आप अपना एक डायरी ले लें या कॉपी ले लें, उसमें लिखें कि आपने क्या सीखा है। अब देखिए ये नाम आ गया है, यहाँ पे हम लॉगिन कर लेंगे और इसको आप थोड़ा सा ये कुछ चेक करता है तो मेरा जो मशीन है, कंप्यूटर है, उसका मैंने जो ढक्कन रहता है उसे निकाल दिया है एक्चुअली, तो वो उसका एरर आ रहा है। देखिए यहाँ पे अब हम आ गए हैं। अगर आप प्लेसेस पे जाएं, कंप्यूटर्स पे जाएं, ये वाले पे File System पे, तो आपको वही सारी चीज़ें दिखेंगी। यहाँ पे दिख रही है, विन आ गया, और बूट आ गया, और सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई, सारे फोल्डर। या फिर इस वाले की भी बात करें तो इस वाले में भी वही सारी चीज़ें दिखेंगी हमको। तो गाइस I hope मैंने इसको बहुत ही आसान शब्दों में आपके साथ इतना टाइम देके इसको बनाया है इस वीडियो को, तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। और अगर आपको फ़ायदा हुआ है तो प्लीज़ मेरे लिए भी कुछ कीजिए, like share comment subscribe. Share तो ज़रूर करें गाइस, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ पे भी कर सकते हैं, क्योंकि दूसरों तक भी पहुँचेगा। और अगले वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में कुछ नया इसी पे शेयर करूँगा। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye bye.